ਸਰ, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ 1 ਤੋਂ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਅਕੈਡਮਿਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੋ ਹੈ, ਬਿਲੋ 60% ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਵੀ 50 ਟੂ 60 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਆਇਲਸ ਜਾਂ ਪੀਟੀਈ ਦਾ ਸਕੋਰ ਬੱਚਾ ਅੱਛਾ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਆਪਣਾ ਅਚੀਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, 6.5 ਨਾਟ ਲੈਸ ਦੈਨ 6 ਜਾਂ 1 ਮੋਡਿਊਲ 'ਚ 5.5, ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਅਟਰੈਕਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ?
हम्म। देखिए, डिपेंड करता है, जैसे आपने बोला है 50 टू 60 में तकरीबन 10% का फ़र्क आ जाता है।
ਹੂੰ
बच्चे के 58 59 हो तो एक तरह से बहुत अच्छा स्टूडेंट है। वही अगर सिर्फ 50 पे बैठा है, 51 52 पे बैठा है, तो बच्चा एक तरह से एवरेज या बिलो एवरेज स्टूडेंट हो जाता है।
ਹੂੰ ਹੂੰ
तो ऐसे स्टूडेंट जिनका अगर परसेंटेज अच्छी है तो हम इसको कनाडा भी भेज सकते हैं, हम बच्चे को यूएस भी भेज सकते हैं, बच्चे को Australia भी भेज सकते हैं, बच्चे को यूके भी भेज सकते हैं।
ਹੂੰ ਓਕੇ
नहीं तो इसके अलावा तो आपका क्या नाम है, यूरोप तो है ही है।
ਹੂੰ
साथ साथ में ऐसा स्टूडेंट, ऐसा स्टूडेंट्स अगर मान लो Australia जाना है, Australia के लिए यहाँ एलिजिबल नहीं हो रहा, तो वाया सिंगापुर भी जा सकता है। हमारे पास जेम्स कुक यूनिवर्सिटी है सिंगापुर में, वहाँ एक सेमेस्टर पढ़ के आगे निकल सकता है।
ਹੂੰ
ऐसे बच्चे यूके जाना चाहते हैं तो हम यहाँ से दुबई भेज सकते हैं। दुबई एक साल पढ़ के बच्चा हैरियट वेट यूनिवर्सिटी के कैंपस में ही ट्रांसफर हो सकता है यूके में। तो बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, बच-, बच्चे को, आ, मतलब समझना होगा और फेथ करना होगा और तरीके से चलना होगा, तो पॉसिबिलिटीज़ सारी हैं।
ਹੂੰ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੱਧ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਸਾਡੇ ਨੈਕਸਟ ਕਾਲਰ ਦਾ ਸਵਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ, ਸੁਣ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ? ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੇ ਲਈ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ।
यहाँ पे कुछ है ना बच्चों के वीज़ाज हैं जो आज ही ग्रांट हुए हैं।
Australia ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਆਏ ਨੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ ਨਾ, ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ।
जी जी मैं, मैं जी जी मैं सभी Students को बताना चाहूँगा कि आज की डेट में जब पहले आपने सुना था कि वीज़ा नहीं आ रहे, तो जुलाई टू जुलाई, जुलाई टू जून, मतलब जुलाई 2022 से लेके जून 2023 तक एक इनका ईयर होता है।
ਹੂੰ ਹੂੰ
तो उसमें, आ, बच्चों को मतलब इनको हर एक कंट्री, अगर मैं Australia की बात करूं तो Australia को अपना पर्टिकुलर कितने वीज़ा देने हैं, कितने नहीं देने हैं, तो वो सारे सारे डिसाइड होते हैं।
ਹੂੰ ਹੂੰ
न्यू गवर्नमेंट भी आई है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ भी है।
ਜੀ। Sorry to interrupt you sir, Australia ਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀਜ਼ੇ ਦਿਖਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ।
जी जी हम्म
ਇਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੈਗਾ?
इसमें हरियाणा भी है, पंजाब भी है, दोनों ही के, दोनों के ही है।
ਓਕੇ, ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੱਖਿਓ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਆਣਾ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ success rate ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗਾ, ਮਿਲੂਗਾ ਫੇਕ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਲਾਏਂਗੇ।
जी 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 उन बच्चों के वीज़े नहीं लगेंगे जो फेक, फेक डॉक्यूमेंट लगाएंगे।
ਓਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ,
देखिए, सबसे ज़्यादा fake document Haryana, Punjab and Gujarat के ही मिले हैं। इस बात में तो कोई डाउट नहीं है कि ईगल आई है हाई कमीशन की, कंसल्टेंट्स पे, एजेंट्स पे भी है, इधर से क्या नाम है Students पे भी है।
ਰਾਈਟ ਸਰ, ਕੋਈ ਡਾਊਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੂੰ ਹੂੰ ਰਾਈਟ।
इवन कि हाई कमीशन तो खुद बोलती है, जब हम बच्चे के इंटरव्यू लेते हैं तो पता लगता है बच्चे ने ट्वेल्थ ही नहीं कर रखी और ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट लगा रखे हैं।
ਹੂੰ 12th ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਹੂੰ
बच्चा मास्टर्स में जा रहा है लेकिन जब उसका इंटरव्यू लेते हैं तो बच्चा 5 बैंड के इक्वल भी नहीं है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं।
ਹੂੰ ਠੀਕ ਹੈ
चलो कॉन्ग्रेचुलेसन, ये <clears throat> बच्चे की बात करें, आज कितनी तारीख है मैम?
ਜੀ। ਅੱਜ ਸਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ 18 ਜੁਲਾਈ।
18 जुलाई।
ਹੂੰ
आप देख सकते हैं कि डेट ऑफ ग्रांट 18 जुलाई है, 18 जुलाई।
ਹਾਂਜੀ, 18 ਜੁਲਾਈ 2022, ਬਿਲਕੁਲ। ਹੂੰ
तो <clears throat> ये स्टूडेंट है सोनिका जाखड़ और बच्चे ने बीएससी नर्सिंग की थी 2021 में 82 परसेंट।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਓਕੇ।
अब एडिथ काउन यूनिवर्सिटी में मास्टर ऑफ नर्सिंग के लिए जा रहा है और पीटी में स्कोर है बच्चे का 59, नो लेस देन 53, ओवरऑल 59 है, नो लेस देन 53 है।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। Not less than 53 okay.
सोनिका जाखड़ का वीज़ा आया है, आप देख सकते हैं, और आज की डेट का ही ये ग्रांट है
Sir BSc ਕੀਤੀ ਸੀ ਬੱਚੇ ਨੇ?
बीएससी नर्सिंग में।
BSc nursing okay.
जी जी मैम। अगर मैं अगले बच्चे की बात करूं, ये बच्चा है रविंदर।
BSc nursing ਹੂੰ। ਜੀ।
रविंदर ट्वेल्थ नॉन मेडिकल है, सिविल इंजीनियरिंग के लिए जा रहा है और आरएमआईटी यूनिवर्सिटी में आज की डेट का ही इस बच्चे का ग्रांट हुआ है।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
नेक्स्ट बच्चे की बात करूं तो स्टूडेंट का नाम है गुरप्रीत।
ਹੂੰ।
गुरप्रीत 18 जुलाई आज की डेट का ही इसका ग्रांट है।
ਹੂੰ।
बीकॉम किया है, उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस है, एमबीए में एमबीए के लिए जा रहा है साउदर्न क्रॉस यूनिवर्सिटी में।
ਠੀਕ ਹੈ।
तो कॉन्ग्रेचुलेसन बेटा। इसके अलावा अमनप्रीत है। अमनप्रीत कौर की बात करें तो इसका 16 जुलाई को, 16 जुलाई मतलब आज मंडे है, कल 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 संडे था, शनिवार को इसका वीज़ा आया सिक्सटीन जुलाई और टेंथ इसकी 2018 में है, ओनली 50 परसेंट मार्क्स, और ट्वेल्थ इसकी 2020 में है 68 परसेंट, और पीटी में स्कोर था 64 नो लेस देन 58।
ਹੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਇਹਦਾ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। 50% ਠੀਕ ਹੈ। 8% ਓਕੇ। 58 ਓਕੇ।
इस बच्चे ने आ, ये लगा लीजिए 2020 के बाद कोई एक्टिविटी नहीं दी। हाँ, इसका जो वीज़ा आया वो तकरीबन तीन महीने में आया है, तीन महीने लगे इस बच्चे का वीज़ा आने में।
ਠੀਕ ਹੈ। ਹੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ।
पीआईए कॉलेज है और बैचलर ऑफ बिजनेस मार्केटिंग के लिए इस बच्चे का वीज़ा निकला है।
ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ।
नेक्स्ट इस बच्चे की बात करूं, करणप्रीत कौर।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
करणप्रीत कौर की मेरे पास सिक्सटीन जुलाई को ही इसका वीज़ा ग्रांट है, लेकिन मुझे इसकी प्रोफाइल स्टाफ ने लिख के नहीं दी है।
ਰਾਈਟ। ਹੂੰ।
आप देख सकते हैं इस बच्चे का भी Australia का वीज़ा अप्रूव हुआ है सैटरडे के दिन सिक्सटीन जुलाई को, आज एटीन जुलाई है।
ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਰੂਵ ਹੋਇਆ। ਬਿਲਕੁਲ Australia ਵੀਜ਼ੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ।
तो ये जी जी अगर मैं देखूं तो ये तकरीबन तीन और दो पाँच, पांच बच्चों के वीज़ा हैं।
ਇੱਕ ਆ ਰਿਹਾ ਵੀਜ਼ਾ ਸਰ 6 ਹੈ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜੀ।
जी जी पांच बच्चों के वीज़ा हैं जो सैटरडे और मंडे में आए हैं।
ਹੂੰ।
और इवन मैम कल मैं जा रहा हूँ दिल्ली, ई E S O S act की हमारी ट्रेनिंग है, सिलेक्टेड एरी जो एजेंट्स हैं, एरी एजेंट्स की ये क्या नाम है ट्रेनिंग है through high commission Le Méridien hotel में दिल्ली में।
ਹਾਂਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹੂੰ। ਓਕੇ ਜੀ।
तो जहां हमें मौका मिलेगा रूबरू होने का Australia high commission visa officer से।
ਹੂੰ। ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਕੁਝ ਖਾਸ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਏਗਾ ਕੀ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਗੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਦਰਸ਼ਕ ਦੀ ਕਾਲ ਲੈ ਲਈਏ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਪਾਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ।
जी जी मैम, जी जी जी
ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਸੁਣ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ?
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
ਹਾਂਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ ਦੱਸੋ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ?
ਮੈਂ ਰਾਹੁਲ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹਿਸਾਰ ਤੋਂ।
ਰਾਹੁਲ ਕੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਰਾਹੁਲ ਤੁਹਾਡਾ?
ਮੈਮ ਮੇਰਾ ਯੂ ਐਸ ਏ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਹੈ ਮੈਮ, ਜੋ ਯੂ ਐਸ ਏ ਦਾ ਵਿਦਆਊਟ ਆਈਲੈਟਸ
ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ ਦੱਸੋ। ਵਿਦਆਊਟ ਆਇਲਸ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ?
ਯੂ ਐਸ ਏ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਮੈਮ ਮੇਰੀ ਫਾਰਮੇਸੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ।
ਓਕੇ ਜੀ ਕਦੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ?
ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟੂ ਥਾਊਸੈਂਡ ਸੈਵਨਟੀਨ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰੰਟਲੀ ਜੋਬ ਚੱਲ ਰਹੀ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਮੈਡੀਕਲ ਲਾਈਨ।
ਓਕੇ।
ਹਾਂਜੀ।
2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਾਰਮੇਸੀ?
ਸੈਵਨਟੀਨ ਸੈਵਨਟੀਨ ਮੈਮ।
सेवनटीन सतारह।
17 ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਜੌਬ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਠੀਕ ਹੈ।
तो विदाउट आइल्स क्यों जाना चाहते हो भाई?
ਯੈਸ।
सर यूएसए लग रहा है ना विदाउट आईलेट्स?
प्रमोशन एडवर्टाइजमेंट देख ली ना।
अरे सर पता नहीं कहाँ कहाँ से आप एडवर्टीजमेंट देख लेते हो। देखिए जो हम लोग हैं ना, जो कंसल्टेंट्स हैं, एजेंट्स हैं, वो अपनी रोटियाँ सेकते हैं, ठीक है ना।
हम्म।
मतलब एडवर्टीजमेंट कर दी, ठीक है, अब वो high commission without interview, without IELTS तो ले रहा है, बट विदाउट इंटरव्यू तो नहीं, विदाउट इंग्लिश तो नहीं है।
हम्म।
अगर आप वास्तव में कैपेबल हो, कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रॉन्ग है, देन तो आप अप्लाई करिए। अदरवाइज मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा महीना दो महीना अपने पे एफर्ट कर लो, अपनी लैंग्वेज एबिलिटी पे एफर्ट कर लो, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव कर लो, अपनी लिसनिंग इंप्रूव कर लो, या आईएल्स या पीटी कर लो, तब आप अप्लाई करोगे तो you will get, you will get the visa.
हम्म।
High success rate रहेगा, तब भी गारंटी नहीं होती कि आपका वीज़ा आए। और जो ये आईएल्स विदाउट आईएल्स की जो बातें हो रही हैं, देखो ये पंजाब, हरियाणा, नॉर्थ इंडिया खासकर यहाँ पे आज की डेट में बहुत ज़्यादा झोल है।
हम्म।
झोल का मतलब ये है कि यहाँ पे फेक डॉक्यूमेंट ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं हाई कमीशन में, और इधर से एम्बेसी वैसे ही अलर्ट है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो दोस्त जहाँ आपका वीज़ा लगना भी है तो वो आपका रिफ्यूज़ ना हो जाए। अब देखिए विदाउट आईएल्स आप जा रहे हैं, मैं ये नहीं कहता कि आपका वीज़ा नहीं लगेगा, आपका वीज़ा लग सकता है, लेकिन वीज़ा ऑफिसर जब आपकी फाइल को देखेगा, जब उसमें देखेगा कि लैंग्वेज एबिलिटी आपने नहीं, आपका टेस्ट आपने आईएल्स पीटी नहीं किया है, तो कहीं ना कहीं वो सोचेगा कि ये स्टूडेंट जब आईएल्स या पीटी नहीं कर पा रहा है तो ये आगे जाके कैसे सक्सेस होगा।
हम्म।
बट दोस्त मोस्ट वेलकम, अगर आप आना चाहते हो आप आइए, हम आपको ऑप्शंस दे देंगे विदाउट आईएल्स विदाउट पीटी के, लेकिन सर जो नुकसान होगा वो आपका होगा।
हम्म।
और एक बार रिफ्यूजल आ गया तो इस साल दोबारा हाई कमीशन आपको दोबारा इंटरव्यू की डेट नहीं देगी।
हम्म।
ऑलरेडी एम्बेसी है ना, यूएस एम्बेसी ऑलरेडी ये डिक्लेयर कर चुकी है कि जो बच्चे रिजेक्ट हो जाएंगे उनको दोबारा इस साल तो कम से कम अपॉइंटमेंट नहीं मिलनी। तो बोलते हैं ना कि जब आपने मतलब एफर्ट्स ही करने हैं तो पूरे सिंसियर एफर्ट करें, थोड़ा सा और महीना दो महीना लगाइए।
हम्म।
जब दो हज़ार सतारह पास आउट हो, पाँच साल आपने वेट कर लिया, दो महीने और वेट कर लो, ऑनलाइन कोचिंग ले लो मेरे से आई एल टी की, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपका स्कोर आ जाएगा।
ਬਿਲਕੁਲ।
मेरे पास फॉरनर फैकल्टी भी है, ठीक है।
ਹੂੰ।
आपको जैसे आप जॉब कर रहे हो, अर्ली मॉर्निंग बैच भी है, लेट इवनिंग बैच भी है और रेगुलर बैच भी है। अगर आप ऑफिस आ सकते हो वेलकम, अदरवाइज आप ऑनलाइन ले लीजिए। और सुनो, हाथ जोड़ के माफ़ी दे मांगना मांग रहा हूँ मैं कि आपको लगे कि यार ये तो लेक्चर देना स्टार्ट हो गया, बट ये मेरी आ, मतलब मैं समझता हूँ कि आप मेरे छोटे भाई की तरह हो, वो आपको गाइडेंस दी जाए जो ज़रूरी है आपके लिए।
ਹੂੰ।
हो सकता है आपको नहीं अच्छी लगी हो, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसी कारण से हमारे पास नहीं आते कि यार ये तो अपना ही लेक्चर झाड़ने लग गया।
ਜਦੋਂ ਸਰ ਮਨ ਲੁਭਾਵਨੀਆਂ ਐਡਸ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੌੜਾ ਲੱਗਦਾ ਆਡੀਅੰਸ ਨੂੰ, ਬਟ ਸੱਚ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਨਾ।
हम्म हम्म but you can apply, but you can apply. But मैं अगर आपकी जगह होता या मेरा अपना बच्चा या मेरा भाई अपना भाई होता तो मैं बोलता यार जब पाँच साल में अभी कुछ नहीं हुआ तो और दो महीने और अपने थोड़े से अपने आप पे लगा लो और दोबारा आइल्स, अपना आइल्स करके अप्लाई करो।
ਬਿਲਕੁਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੇ ਲਈ ਰਾਹੁਲ। ਰਾਹੁਲ ਵਰਗੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਹੀ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਦੇਖ ਕੇ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਣਗੇ, ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ।
यहाँ पे है ना, यहाँ पे मंदी पता क्या है, बहुत सारे कंसल्टेंट है ना, वो पैसा इसी तरीके से कमाते हैं।
ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਹੂੰ।
मतलब हर एक स्टाफ का टारगेट होता है कि भाई इतना रेवेन्यू तो आपने करके ही देना है, कमाना ही कमाना।
ਆਪਨੇ ਕਮਾਣਾ ਹੀ ਕਮਾਣਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ।
एक एप्लीकेंट का वीज़ा लगे ना लगे, लग गया तो लॉटरी, नहीं लगा तो हर एक बच्चे से पचास हज़ार, चालीस हज़ार, लाख रुपया बचना चाहिए, ठीक है।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹਾਂ, ਤੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਅਮਾਉਂਟ ਕਿੰਨੀ ਬਲਕ ਚ ਅਮਾਉਂਟ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ।
अब ये बच्चा इतनी दूर से चंडीगढ़ या मोहाली या इधर उधर के एरिया में आएगा, बच्चे से सपोज करो कंपनी ने सत्तर हज़ार, साठ हज़ार, लाख रुपया ले लिया, दो चार चक्कर कटवा दिया, उसके बाद ये लड़का ही मतलब जो भी एप्लीकेंट हो कहेगा यार मेरे इतना तो खर्चा ही हो गया जितना मेरे पैसे गए हुए हैं, तो छोड़ो यार इसको।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹਾਂ, ਬੱਚਾ ਆਏਗਾ ਯਾਰ। ਹੂੰ। ਹਾਂ।
तो इस कारण से इस तरीके से बहुत सारे कंसल्टेंट हैं इस तरह से करके कमा रहे हैं और Students को ये चीज़ समझ नहीं आ रही है।
ਹੂੰ। ਬਿਲਕੁਲ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਹੋਣਾ ਪਏਗਾ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਨੈਕਸਟ ਕਾਲਰ ਦਾ ਸਵਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਅਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਵੀ ਲਾਈਵ ਹਾਂ, ਸਰ ਲਿਵਿੰਗ ਇੰਡੀਆ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਤੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ Western Overseas ਦੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਲਾਈਵ ਹਾਂ, ਉਧਰ ਵੀ ਜੁੜ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਰ, ਨਰਸਿੰਗ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਨਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੀਟੀਈ ਕੀਤੀ 59 ਨਾਟ ਲੈਸ ਦੈਨ 53 ਸਕੋਰ ਸੀਗਾ।
हम्म हम्म
ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਨਰਸਿੰਗ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜੇ ਉਹਨੇ ਮਾਸਟਰਸ ਡਿਗਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ 7 ਸਕੋਰ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਆਇਲਸ ਦਾ। ਤਾਂ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈਗਾ Australia ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਦਾਂ ਹੋਰ ਅਪਕਮਿੰਗ ਇਨਟੇਕਸ 'ਚ ਵੀ ਵੀਜ਼ੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੋਣਗੇ?
जी जी, आपके सामने है स्टूडेंट की अगर मैं बात करूं तो सोनिका जाखड़ है और इसका वीज़ा आया है।
ਹੂੰ। ਹਾਂਜੀ, ਅਪਕਮਿੰਗ ਇਨਟੇਕ 'ਚ ਵੀ ਇਦਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ੇ ਮਿਲਣਗੇ?
यस यस, आगे अब अगर हम बात करें तो इनका फेब 2023 इंटेक है।
ਹੂੰ।
अक्टूबर नवंबर बड़ा शॉर्ट का होता है, उसमें क्या नाम है ये ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, बड़े सिंपल बड़े छोटे छोटे प्रोग्राम्स मिलेंगे। लेकिन हाँ यस, जुलाई और सॉरी अपना फेब और जुलाई दो दो हज़ार तेईस में इंटेक आएंगे।
ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਸਰ, ਸਪਾਊਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਕੁਐਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ Australia ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੈਗੀ ਸੀ, ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਵੀ ਰਹੇਗੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ Australia ਸਪਾਊਸ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ।
हम्म
ਸਪਾਊਸ ਦਾ ਕੀ ਸਿਨੈਰੀਓ ਚੱਲ ਰਿਹਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨਾਲ ਬੈਠੀ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਮੇਨ ਐਪਲੀਕੈਂਟ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਟ ਸਪਾਊਸ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ।
हम्म
ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੀ ਰੀਜ਼ਨ ਨੇ? ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਡਰਾਇਆ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ?
नहीं नहीं, ये सच है इसमें, और हर एक चीज़, हर एक प्रोफाइलें अलग अलग होती हैं।
ਓਕੇ।
अब जैसे आज मुझे एक कॉल आता है और मेरे ख्याल से हिसार सिरसा साइड से कॉल था, और मेरा एक स्टूडेंट है जो Australia बैठा है, उसके रेफरेंस से ये स्टूडेंट था, तो वो खुद तीन बार रिफ्यूज़ है।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਓਕੇ।
तो तीन बार रिफ्यूज़ होके कनाडा से उसने शादी अपनी एक ऐसी लड़की से कर ली जो जो सिंपल ट्वेल्थ पास है, 2021 पास आउट है।
ਹੂੰ।
उसके बिहाफ पे कह रहा है जी मुझे इसके साथ जाना है, ठीक है।
ਹੂੰ।
तो पहली बात तो उस लड़की की एज ही नहीं है, ट्वेल्थ पास है अभी।
ਰਾਈਟ।
तो मैंने जब उसको ये चीज़ बोली कि भाई ये तो लड़की की एज भी नहीं निकलती, और इवन के हाई कमीशन भी बोलती है कि कम से कम स्टूडेंट ग्रेजुएट होना चाहिए और उसका स्पाउस भी ग्रेजुएट हो और एक वन ईयर ओल्ड मैरिज हो।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਰਾਈਟ। ਹੂੰ।
तो वो मतलब खुद ऑफेंडेड फील कर रहा था फ़ोन पे कि भी वो सुनना चाहता था कि जी आप वीज़ा लगवा दो।
ਹੂੰ
जो आज की डेट में जो सिनेरियो चल रहा है तो वो बताना ज़रूरी है मेरे लिए स्टूडेंट्स को। तो ऐसी सिचुएशंस हैं बहुत सारी कि वो खुद नहीं जा पाए तो वो लड़की ढूंढ रहे हैं, लेकिन उन लड़की सिर्फ ट्वेल्थ पास ढूंढी है।
ਹੂੰ
तो मैं अगर ये बोलना चाहूँ कि अगर स्पाउस वीज़ा की बात करें, स्पाउस वीज़ा लग रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं लग रहे हैं, लेकिन जेन्युइन स्टूडेंट्स होने चाहिए। यहाँ पे अमन मनदीप एक चीज़ देखनी होती है, सपोज करो मैं स्टूडेंट हूँ या मेरी वाइफ स्टूडेंट है, मेरी वाइफ पढ़ने जा रही है, अगर वो वहाँ जाके पढ़ाई नहीं कर रही, कॉलेज उसने चेंज कर लिया है और वो मतलब एक तरह से डम्मी स्टूडेंट है, तो डेफिनेटली मेरा वीज़ा नहीं आएगा एज ए स्पाउस।
ਮਨਦੀਪ ਜੀ। ਹੂੰ ਡਮੀ ਸਟੂਡੈਂਟ, ਰਾਈਟ। ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਬਿਲਕੁਲ।
तो मैं मतलब जो स्टूडेंट जो मेन एप्लीकेंट है जो वहाँ गया हुआ है, उसके साथ साथ उसका जो स्पाउस है, स्पाउस का वीज़ा इस बात पर डिपेंड है कि जो स्टूडेंट मेन एप्लीकेंट वहाँ गया है वो सीरियस है या नहीं है, वो कंटिन्यू स्टडी कर रहा है नहीं कर रहा है, वहाँ जाके छोटे कोर्स में एडमिशन तो नहीं ले लिया, यूनिवर्सिटी चेंज तो नहीं कर ली।
ਹੂੰ ਹੂੰ
अगर ऐसा आपने किया है तो हाई पॉसिबिलिटी है कि वीज़ा नहीं आएगा। और बच्चा अगर रेगुलर है, पढ़ाई कर रहा है, तो उसके डिपेंडेंट का, उसके स्पाउस का वीज़ा निकलने के हाई चांसेस हैं।
ਬਿਲਕੁਲ। ਕੁਝ ਇੱਕ ਮਿੰਟਾਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਦਾਂ ਹੀ ਕਾਲਸ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਸਾਡੀ ਲਾਈਵ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹੇਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਸ ਕਰਕੇ ਜੁੜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਸਰ, ਇੱਕ ਬੰਨੇ ਉਹ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਲੁਭਾਵਨੀ ਐਡ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਬੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਸਟੂਡੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਆਵੇ, Western Overseas ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਆਵੇ?
देखिए
ਸੱਚ ਮਿਲੇਗਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ।
देखो अल्टीमेटली बच्चे ने जाना तो बाहर ही है, ठीक है।
ਹੂੰ
अब बहुत सारे स्टूडेंट है, सुनना वो चाहते हैं जो उनको अच्छा लगता है, लेकिन हर हर बात सच नहीं हो सकती।
ਹੂੰ ਹੂੰ
जो वो चाहते हैं वो हर चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती। मैं कम से कम सच बोल के शांति से तो घर जाता हूँ और किसी का देना तो नहीं है, और नींद तो बड़ी अच्छी आती है।
ਰਾਈਟ। ਹੂੰ
ये एक फ़र्क है। सेकेंडली, आप किस डायरेक्शंस में जा रहे हैं, किस तरीके की आप एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, आप जैसी एडवर्टीजमेंट करोगे, जैसा बोलोगे, आपको वैसा ही क्लाइंट मिलेगा।
ਹੂੰ
जब हमारे नीट एंड क्लीन है कि हमें मतलब जेन्युइन स्टूडेंट्स चाहिए, तो हमारे पास जेन्युइन स्टूडेंट्स की कमी ही नहीं है।
ਰਾਈਟ।
हमें क्यों ऐसी ऐड करनी है जिससे कि क्या नाम है, वो बच्चा जो ऑलरेडी दुखी है उसके पैसे मार के या उसका वीज़ा रिजेक्ट करा के उसको और परेशान करके तो बददुआ ही लेनी है।
ਹੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਇੱਕ ਐਸੀ ਤਰਾਸਦੀ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੈ, ਸਹੀ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨਹੀਂ ਚੁਣ ਪਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਔਰ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤਬਕਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ, ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ।
हम्म
ਐਸੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ welcome ਕਰੋਗੇ? ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਮੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ।
जी डेफिनेटली। देखिए हमारे पास सारे कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटी हैं, कॉलेज हैं, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हैं, प्राइवेट कॉलेज हैं, सारी टाइप के हैं। तो आप पे की रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम आपको बताएँगे, मतलब आपकी एकेडमिक और आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आपको बताएँगे कि आपको कौन सा कोर्स, कौन सा कॉलेज, कौन सा एरिया सूट करता है। तो कनाडा की बात करें तो we are regulated Canadian immigration consultant, we have the two office in Canada, एक मिसीसागा में, एक नोवा स्कोशिया में है।
ਹੂੰ
तो जो बच्चे रिफ्यूज़ हैं, ऑलरेडी रिफ्यूज़ हैं, तो मैं उनको तो स्पेशली बोलना चाहूँगा कि एक बार Western Overseas की ब्रांच में आए, आपकी file regulated Canadian immigration consultant से लगेगी, सिंपल कंसल्टेंट से नहीं लगेगी।
ਹੂੰ
साथ साथ मैं उन सभी स्टूडेंट को भी इन्वाइट करना चाहूँगा कि जिनके मेन एप्लीकेंट गए हुए हैं, तो spousal open spousal work permit पर जाना चाहते हैं, तो वो एक लोकल एजेंट से फाइल ना लगवाए, वो रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट से फाइल लगवाएं। थोड़ी सी फीस उसकी ज़्यादा हो सकती है, सर्विस चार्ज, लेकिन success rate बहुत हाई रहेगा।
ਹੂੰ
तो we are regulated Canadian immigration consultant, we have the office in Canada. तो ऐसे स्टूडेंट जो रिफ्यूज़ हैं और ओपन स्पाउसल वर्क परमिट पे जाना चाहते हैं, ऐसे स्टूडेंट्स को मैं वेलकम करना चाहूँगा।
ਬਿਲਕੁਲ
इन बच्चों की फाइल इमिग्रेशन लॉयर से लगेगी।
ਠੀਕ ਹੈ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਲਈ, ਸਮਾਂ ਦੇਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।
जी thank you ji, thank you.
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਮਾਫੀ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਪਾਏ ਹਾਂ ਜੀ। ਨੰਬਰਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, 24 ਘੰਟੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ ਨੰਬਰ, ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲਓ, ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਕੇ ਰੱਖ ਲਓ। ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਵੀ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਨੰਬਰਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਜਿਹੜੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੋਏ ਵੀਜ਼ੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜੁੜਿਆ ਕਰੋ, Western Overseas ਦੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਜੁੜੋ, ਉਧਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖੋ ਤੇ ਉਧਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਸਵਾਲ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛੋ। ਫਿਰ ਤੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਰੱਖੋ ਧਿਆਨ, ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।